हेलो गाइज, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Krishna Astra Yoga में। जैसा कि हमने इससे पहले के कक्षाओं में हठ योग के चार पार्ट तक पढ़ लिया है, आज हम पढ़ने वाले हैं पार्ट फाइव। तो चलिए कमर गर्दन सीधा कर लीजिए, आंखों को बंद करें, लंबा गहरा सांस लीजिए और तीन बार प्रारंभ करें पवित्र ओमकार का वाचिक जाप। Backbone should be erect and close your eyes. शांति शांति शांति। ओम श्री आदिनाथाय नमस्तुते। हेनोपदिष्टा hatha yoga विद्या। चलिए अब हम प्रारंभ करते हैं। जैसा कि मैं आप सभी को अवगत कराता रहता हूं, Krishna Astra Yoga का मेन उद्देश्य है कि आपकी क्वालिटी को और ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जाए और छोटे से छोटे शब्दों में और कम से कम समय में आपको टॉपिक वाइज टॉपिक पढ़ाया जाए और आपका जो समय ज़्यादा से ज़्यादा हम लेते हैं मोर देन थर्टी मिनट या फिर ट्वेंटी मिनट में ही हम आपको पढ़ा देते हैं और छोटे से छोटे आपके लिए कंटेंट भी तैयार करते हैं ताकि आप अच्छे से तैयारी कर पाएँ और बोर ना हो। अगर फिर भी आप कुछ हमें सलाह देना चाहते हैं तो आपका मोस्ट welcome है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आपके एक छोटे से सब्सक्राइब से, एक छोटे से शेयर से कोई गरीब व्यक्ति बच्चे का भला हो जाए जो बेचारा पैसे की कमी की वजह से नहीं पढ़ पा रहा है, नेट jrf की तैयारी नहीं कर पा रहा है, तो आपके छोटे से सहयोग से उसका भी भला हो सकता है। तो वी एन मेक। चलिए, जैसा कि हमारा ध्येय वचन है उत्तिष्ठ जागृत प्राप्य वरानि बोधत, अर्थात उठो, जागो और लक्ष्य प्राप्ति तक रुको मत। भले ही आपको कछुए की चाल में चलना पड़े, मत चलें और अपने लक्ष्य को जरूर प्राप्त करें। तो आज का जो हम पढ़ने वाले हैं, हमारा टॉपिक है षटकर्मा सिक्स क्लींजिंग प्रोसेस, अर्थात छह प्रकार की जो शोधन क्रियाएं हैं उन पर हम आज बात करेंगे। तो कमर गर्दन सीधा कर लें। पहले हम संस्कृत माध्यम से श्लोकास को पढ़ेंगे। श्लोक अगर हमें याद हो जाता है तो बड़ी आसानी हो जाती है हमें जो सिक्स क्लींजिंग प्रोसेस है उसकी उसको उसके नामों को याद करने में, अदरवाइज नहीं होता है तो हम इधर उधर भटक सकते हैं। ugc नेट में जैसा कि पूछा भी जाता है कि जो हमारे सिक्स क्लींजिंग प्रोसेस हैं उनको सिस्टम से व्यवस्थित करें, तो अगर आपको श्लोक के माध्यम से याद है तो बड़े आसानी से आप व्यवस्थित कर सकते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं और याद करने की कोशिश करते हैं। धौतिरवस्ति तथा नेति, धौतिरबस्ति तथा नेति, त्राटकं लौलिकं तथा, धौतिरबस्ति तथा नेति नौलिकं त्राटकं तथा कपालभातिश्चैतानि षट्कर्माणि प्रशिच्यते। तो यहाँ पर छह प्रकार का जो करेक्ट करेक्ट सीक्वेंस है उस पर हम बात करेंगे। तो पहला जो करेक्ट सीक्वेंस है उसमें आता है धौती, दूसरे नंबर पर है बस्ती, तीसरे नंबर पर है नेति और चौथे नंबर पर है त्राटक और पांचवें नंबर पर है नौली क्रिया, छठे नंबर पर है कपालभाति। तो धौती सबसे पहले हम फिगर के माध्यम से धौती देख लेते हैं। तो धौती नंबर वन पे ये देखिए आप, एक साधिका के द्वारा वस्त्र खाया जा रहा है, तो यह धौती क्रिया है। दूसरे नंबर पर आता है बस्ती। बस्ती देखिए यहाँ पर एनिमा पॉट को ऊपर टांगा गया है, ये बस्ती क्रिया जिसे हम इंग्लिश में एनिमा कहते हैं। तीसरे नंबर पर आता है नेति क्रिया, ये साधिका के द्वारा दिखाया जा रहा है नेति क्रिया में जल नेति क्रिया, जो हमारे मस्तिष्क की प्योरिफिकेशन करता है, नोजल पैसेज को साफ करने का कार्य करता है। इसके बाद हमने नेति जान लिया, अब त्राटक की बात करते हैं। त्राटक देखिए यहाँ पर ज्योति त्राटक का करते हुए दिखाया गया है, एक साधिका के द्वारा ज्योति ज्योति त्राटक किया जा रहा है। अब नौली, पांचवें नंबर पर नौली को रखा गया है। तो नौली यहाँ पर देखिए एक साधिका को घुटने हल्के से मोड़ करके दोनों हाथों को घुटने पर रख करके नौली क्रिया करते हुए प्रदर्शित किया गया है। छठे नंबर पर आता है हमारा कपाल भाती। कपाल का मतलब होता है सर वाला, सर वाला भाग और भाती का अर्थ है चमक या ब्राइटनेस, शाइनिंग कह सकते हैं। तो कपाल भाती आपको यहाँ सीक्वेंस में पांचवा दिया गया है, बट रियल में कपाल भाती छठवें नंबर पे है। चलिए अब हम इसके बारे में थोड़ा सा ब्रीफली नॉलेज लेते हैं। धौती कर्म, धौती कर्म के बारे में नंबर वन पे स्वामी स्वात्माराम सूरी जी ने रखा है। अब धौती के लिए बता रहे हैं क्या क्या कैसे कैसे होना चाहिए, उस पर हम बात करते हैं। चतुर अंगुल विस्तारम, क्या कह रहे हैं? चतुर अंगुल विस्तारम अर्थात चार अंगुल विस्तार का चौड़ा। हस्त पंचदशायतम, चतुर अंगुल विस्तारम हस्त पंचदशायतम गुरुपदिष्ट मार्गेण सिक्तं वस्त्रं शनैरग्रसेत्, सिक्तं वस्त्रं शनै शनैरग्रसेत्। पुनः प्रत्याहरे चैत दूदितं धौति कर्म ततः।
पुनः प्रत्याहरे चैत दूदितं धौति कर्म ततः। क्या कह रहे हैं? चार अंगुल चौड़ा, अर्थात ये देखिए हमारे वन टू थ्री फोर, ये चार अंगुल चौड़ा ये बात कर रहे हैं जो पंद्रह हाथ लंबा, इसको हम एक हाथ लंबा कहते हैं। ऐसे ही चौदह हाथ और लंबा मिला करके पंद्रह हाथ लंबा हमें क्या लेना है, कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई पंद्रह हाथ। जल में भिगोकर, क्या कह रहे हैं, जो हमारा पानी है, वाटर है, उसमें क्या करना है, भिगो देना है। गुरु के निर्देश अर्थात गुरु के आज्ञा अनुसार आपको उसे धीरे धीरे अर्थात स्लोली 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 धीरे धीरे निगलना है। क्या करना है, निगल जाना है, आ, अपने मुख के अंदर लेना है और मुख से फिर लैरिंग फेरिंग ट्रैकिया से होते हुए नीचे लेकर जाना है। इसे धीरे धीरे जब ये आपके पेट में जा चुका है वस्त्र, फिर आपको क्या करना है, थोड़ा सा नौली क्रिया करना है। इसके बाद बड़े प्रेम से धीरे धीरे उसे बाहर निकालना है। और जब हम बाहर निकालते हैं, ये स्टार्टिंग से लास्ट तक की जो क्रिया है, जो प्रोसेस है, उसे ही हम धौती कर्म कहते हैं या धौती क्रिया कहते हैं। चलिए अब इसका हमने संस्कृत देख लिया श्लोक के माध्यम से, हिंदी देख लिया हमने अर्थ के माध्यम से, अब इंग्लिश मीनिंग देखते हैं क्या है। ये cloth four fingers wide and fifteen fifteen hands long should be soaked in water and swallowed slowly as per in instructions per per the instructions of the guru. Again it should be taken out slowly out slowly. This is called dhauti kriya. अब हम इस धौती क्रिया जो हमने किया है, इसके लाभ क्या हैं, बेनिफिट क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। कास श्वास प्लीह कुष्ठम, कास श्वास प्लीह कुष्ठम कफरोगाश्च विसन्तिः। धौति कर्म प्रभावेन, धौति कर्म प्रभावेन प्रयांतर एवर न संशयः। प्रयाणतर प्रयांत एवर न संशयः। धौती क्रिया के फल स्वरूप खांसी, ये बता रहे हैं धौती क्रिया जब हम करेंगे तो उसके परिणाम स्वरूप क्या होगा, खांसी से मुक्ति, दमा से मुक्ति, तिल्ली से संबंधित व्याधियों बीमारियों से मुक्ति, कुष्ठ संबंधित व्याधियों से मुक्ति और अन्य प्रकार के जो अन्य 20 प्रकार के जो कफ जनित रोग हैं, जो कफ संबंधित रोग हैं, उनसे भी क्या होगा, मुक्ति मिलेगी, अर्थात ये सारी बीमारियां नष्ट हो जाएंगी।
As a result of dhauti kriya, कफ, अस्थमा जिसे हमने दमा के बारे में बात किया है, स्प्लीन, तिल्ली से संबंधित व्याधि, लेप्रोसिस से संबंधित जो कुष्ठ रोग है उसे हम लेप्रोसिस कहते हैं, and twenty twenty other types of cough related diseases are destroyed. और 20 प्रकार की जो कफ संबंधित व्याधियां हैं उनको भी ये समाप्त करते हैं। चलिए अब हम गजकर्णी के बारे में बात करते हैं। गज अर्थात हाथी, इसका हिंदी पर्याय है और इंग्लिश में एलिफेंट कहते हैं। करनी अर्थात हाथी के प्रकार कुंजल करना या हाथी की तरह फ्लो में पहले हमें पानी को खूब सारा लेना है, इसके बाद फ्लो में बाहर निकालने की क्रिया गजकर्णी कहलाती है। चलिए अब इसके बारे में इसके क्रियाविधि को जानते हैं। हठ योग प्रदीपिका में धौती के बाद गजकर्णी क्रिया का वर्णन किया गया है। धौती क्रिया जिसे हम वमन धौती कहते हैं, कुंजल क्रिया कहते हैं, वमन धौती के बाद गजकर्णी करना चाहिए। गजकर्णी जो है हायर लेवल प्रैक्टिशनर है, जिसमें हमें पानी पी करके एक फ्लो में निकालना होता है। तो गजकर्णी की धौती का एक ही क्या बता रही है, गजकर्णी भी एक धौती का ही रूप है। क्या है? गजकर्णी एक धौती का रूप है। Gajakarni kriya has been described after dhauti in Hatha Yoga Pradipika. Gajakarni is also a form of dhauti. ये क्या है? धौती का ही एक फॉर्म है। आगे बढ़ते हैं। गजकर्णी में अपान वायु को क्या बता रहे हैं? गजकर्णी में जैसे ये क्रिया है जो हम कर रहे हैं उसका, उसमें अपान वायु को, अपान एक वायु है, ऊपर उठाकर, और जो वायु है उसे क्या करना है, ऊपर उठाना है कंठ नली में, और उसे कंठ नली में कहाँ कहाँ लाना है, कंठ नली, नली में लाना है। इसके बाद उदर स्थित और जो हमारे पेट में स्थित है अर्थात पहले से पड़ा है पदार्थ, क्या करना है, उसमें अन्न जल का वमन करना है। ये बता रहे हैं हमें गजकर्णी जब करने करते हैं तो उसमें क्या करना है, सबसे पहले अपान वायु को ऊपर उठाना है, इसके बाद कंठ नली के पास लाना है। लाने के बाद जो हमारे उदर में चाहे वो भोजन हो चाहे वो पानी हो, उसे क्या करना है, वमन कर देना है अर्थात बाहर निकाल देना है। In Gajakarni the air is lifted up, brought into the larynx and the substance, food and water present in the stomach are vomited. जो हमारे पेट में भोजन है, पानी है, उन्हें क्या करना है, बाहर निकाल देना है। गजकर्णी की ये क्रियाएं हैं।
अब दूसरे अभ्यास की ओर बढ़ते हैं, बस्ती क्रिया। बस्ती क्रिया में क्या क्या करना है उसके बारे में हम बात करते हैं और इसके बारे में पढ़ते हैं। चलिए कैसे करना है इसकी क्रियाविधि को जानते हैं। नाभि दग्ध नाभि दग्न दग्न जले पायु नयस्तनालोत्कटासनः। आधाराकुञ्चलं कुर्यात् ला छाला छालनं बस्तिकर्म ततः। नाभिदग्न जले पायु नयस्तनालोत्कटासनः। आधाराकुञ्चनं कुर्यात् छालनं बस्तिकर्म ततः। दूसरे अध्याय के 27वें श्लोक में बताया गया है, उसके बारे में अब इसका हिंदी पर्याय पढ़ेंगे। क्या बता रहे हैं ये? नाभि पर्यंत, अर्थात नाभि तक जल में कोई तालाब हो उसमें हमें सबसे पहले योगी को जाना है और नाभि इतने पानी में खड़े हो जाना है। इसके बाद क्या बता रहे हैं, गुदा में एक नली डालकर, जो हमारा रे-, रेक्टम और एनस वाला भाग है उसमें एक नली डालना है, एक फोफी डालना है। डालकर उत्कटासन करते हुए साधक, और जब हमने डाल लिया और इसके बाद उत्कटासन करना है, एक आसन है उसका नाम उत्कटासन है, उसमें करते हुए साधक को क्या करना है, गुदा का संकोचन करें, जो रेक्टम और एनस वाला भाग है उसे अंदर और बाहर, ऊपर खींचना है और ढीला छोड़ना है। ये बता रहे हैं कि ऐसा हमें करना है। अंदर के भाग को धोएं। अगर हम ऐसा अंदर बाहर अंदर बाहर करते हैं तो इससे क्या होगा, हमारा जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं, इंटरनल आंतरिक जो सामान है उसकी प्योरिफिकेशन होगी, शुद्धि क्रिया होगी। अगर हम ऐसा करते हैं, धोते हैं, तो वो क्या कहलाएगा, बस्ती क्रिया कहलाएगा। Inserting a tube into the anus and uh, adopting the Utkatasana pose in water coming up to the navel, one should one should wash the inter interior interior by contracting and uh, relaxing after the tube is removed. This process is known as basti. अब इसके हमने क्रियाविधि जान ली। अब इसके फल के बारे में जानेंगे कि हम जब ये क्रिया करते हैं तो इससे हमें लाभ, बेनिफिट की क्या प्राप्ति होगी। तो ये बता रहे हैं, गुल्म प्लीहोदरम चापी वात पित्त कफो भद्वाह बस्ते कर्म प्रभावेन क्षीयते क्षीयन्ते सकलामयाः। क्या कह रहे हैं? बस्ती क्रिया के अभ्यास के फलस्वरूप वायुगोला, तिल्ली, जलोदर तथा वात पित्त कफ जन्य सभी प्रकार के रोग नष्ट हो जाते हैं। क्या बता रहे हैं ये क्या होगा इसके फलस्वरूप? वायुगोला नामक जो बीमारी है उस पर कंट्रोल होगा, तिल्ली स्प्लीन से संबंधित व्याधियों पर कंट्रोल होगा, जलोदर संबंधित बीमारियों पर कंट्रोल होगा और वात पित्त कफ अर्थात जो त्रिदोष हैं बीस चालीस अस्सी प्रकार से इनके कुपित होने पर बीमारियां होती हैं उनको भी ये बैलेंस करता है बस्ती क्रिया। अब इसके इंग्लिश पर्याय को देखते हैं। All kinds of diseases like गुल्म जिसे हम ट्यूमर कहते हैं, प्लीहा जिसे हम स्प्लीन कहते हैं, डिजीजेस वात पित्ता और कफा, डिजीजेस और क्योर बाय बस्ती, वात पित्त कफ संबंधित बीमारियां भी इससे क्योर होती हैं बस्ती क्रिया से। चलिए अगले स्लाइड की ओर बढ़ते हैं। Thanks for watching. आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने अपना बहुमूल्य समय निकाला है। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई मुझे सलाह देनी है तो आप ज़रूर कमेंट करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आपको लग रहा है किसी गरीब असहाय बच्चों का हेल्प कर सकते हैं और आपके एक छोटे से सहयोग से वो उसकी पढ़ाई हो सकती है तो ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का दिन मंगलमय हो। हर हर महादेव।